साथियों, आप सभी यहां आस्ट्रेलिया में हैं, यहां के विकास को देख रहे हैं, आप सभी का एक सपना रहा है कि हमारा भारत भी विक्सित राष्ट्र बने. है न आपका सपना, है न आपका सपना, है न आपका सपना, जो सपना आपके दिल में है, वो सपना मेरे दिल में दिया है. ये मेरा भी सपना है 140 करोर भारतियों का सपना है साथियों भारत के पास सामर्थ की कमी नहीं है भारत के पास संसाधनों की कमी भी नहीं है आज दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे यूँआ टैलेंट फैक्टरी जिस देश में है वो है वो है सही जबाब दे रहे हैं आप वो है इंडिया मैं ये बात फिर दोहरा रहा हूँ आज दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे यूँआ टैलेंट फैक्टरी जिस देश में है वो है वो है वो है और अब मैं आपके सामने ऐसे ही कुछ फैक्ट रखूंगा और आप से सही उत्तर जानना चाहूंगा ठीक है रेडी कोरोना की इस ग्लोबल पैंडिमिक में जिस देश ने दुनिया का सबसे तेश वेक्सिनेशन प्रोग्रेम चलाया वो देश है वो देश है वो देश है आज जो देश दुनिया की fastest growing large economy है वो है वो है वो है आज जो देश दुनिया में नमबर वान smartphone data consumer है वो देश है वो देश है वो देश है आज जो देश fintech adoption rate में नमबर वन है वो देश है वो देश है वो देश है आज जो देश milk production के मामले में दुनिया में number one है वो देश है वो देश है आज जो देश internet users की संख्य में दुनिया में number two पर है वो है वो है आज जो देश दुनिया का सेकेंड लार्जेस मोबाइल ऐल मैनिफेक्टर है वह है वो देश है? वो देश है? आज जो देश राइज, सुगर कैन प्रड़क्शन के मामले में दुनिया में नम्मर दो पर है वो है? आज जो देश फ्रूट और वेजिटाबल प्रोड़क्शन में दुनिया में नमबर दो पर है वो है वो है आज जिस देश में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप एको सिस्टिम है वो है वो है दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ओटो मुबिल मार्केट जिस देश में है वो देश है वो देश है दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा सिविल एविएशन मार्केट जिस देश में है वो देश है वो देश है और अब जो देश अगले पचीज साल में विक्सित होने के लक्ष के साथ आगे बढ़ रहा है वो देश है वो देश है